हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो हम आज का अपना वीडियो शुरू कर रहे हैं इमली की सोंठ बनाने से। सोंठ कई तरीक़ों से बनती है, लेकिन हम बनाते हैं इमली से, तो वही तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे इमली को हमने रात भर भिगो के रख दिया था और अब उसको सुबह दोपहर के टाइम पे हम, सुबह तो नहीं है, दोपहर का ही आप टाइम बोल सकते हैं, तो इसको अपने हाथों से जिस पानी में डुबोया था और एक बार हमने इमली को धो लिया था भिगोते वक्त, और उसको अब हम इस तरीके से अपने हाथों से मसल मसल के सारा पल्प उसका निकालेंगे और उसको एक छन्नी, स्टेनर जो भी आप बोलते हैं, उससे हम निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में, ताकि जितना भी इमली का गुदा है, जितना भी पल्प है, वो सब उसका अलग हो जाए। और ऐसा आपको दो से तीन बार करना होगा। अगर आपकी इमली ज़्यादा है तो आप तीन से चार बार भी कर सकते हैं, या फिर ये बोल लीजिए कि जब तक कि इमली का पल्प सारा अलग नहीं हो जाता है तब तक आपको थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर ऐसे ही करना है। तो यहाँ पर हम इसको जो है अभी हाथों से थोड़ा सा मसल रहे हैं, ताकि अभी इसमें पानी है ना, तो इसलिए ताकि इसका सारा जो गुदा है वो निकल जाए। तो अभी हमने देखो दोबारा से इसको पानी में उसी डोंगे में डाला, पानी डाला, फिर से अपने हाथों से इसको मसला और फिर से हम इसको निकाल रहे हैं। और यहाँ पे देखिए उसी पतीले में हम रख रहे हैं जिस पतीले में हमें सोंठ बनानी है। तो आप भी उसी पतीले में कीजिएगा जिसमें आप सोंठ बनाओगे। हाँ, जिसमें दूध वगैरह उबालते हो उस पतीले में मत करना, फटने का रहता है। तो यहाँ पर हमने गैस पे चढ़ा दिया है सोंठ, इसमें नमक भी डाला है लेकिन वो क्लिप कट गई है। और यहाँ पर हम इसमें डाल रहे हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में हमने खजूर सॉरी छुआरे लिए हैं जिनको हमने रात भर भिगोया था, और काजू और किशमिश है। सिर्फ हमने छुआरे भिगोए थे, काजू और किशमिश नहीं भिगोया है। तो छुआरे, किशमिश और काजू डाल दिया है। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट्स को बढ़ा या घटा सकते हो। और थोड़ी सी हमने इसमें लाल मिर्च भी डाली थी, बहुत ही थोड़ी सी नमक और लाल मिर्च। वो क्लिप मिस हो गई है या फिर बनी नहीं, शायद कुछ ऐसा रहा। तो यहाँ पे जो हमारी सोंठ है वो बहुत हद तक पक चुकी है। तो टाइम आ चुका है इसमें मीठा डालने का। मीठे में आप चीनी, शक्कर या गुड़ कुछ भी ले सकते हैं, जिसकी भी आपको बनानी है। हम यहाँ पे शक्कर ले रहे हैं और शक्कर और गुड़ डालने से क्या होता है, जो सौंठ का कलर होता है वो बहुत अच्छा आता है चीनी की अपेक्षा। और बाकी आपको अगर चीनी की पसंद है तो आप चीनी की बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं ना कि इसको हम अभी और पकाएंगे, क्योंकि अभी हमने इसमें शक्कर डाला है। करीबन इसको हमें पकाने में पौन घंटा लगा होगा। वैसे ये बहुत ही थोड़ी सी है तो थोड़ी चीज़ में टाइम कम लगता है, थोड़ा लगता है, ज़्यादा में ज़्यादा लगता है। तो बस ये लगभग बन चुकी है और अब हम इसकी गैस बंद करेंगे। हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया है थोड़ा सा। गरम मसाले इसमें क्या होता है, सारे मसाले होते हैं तो वो सब भी इसमें गिर जाएंगे गरम मसाले के साथ ही। तो यहाँ पर अब हम बनाएंगे टिक्की की तैयारी कर रहे हैं, टिक्की की पिट्ठी बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने आलू को मैश कर लिया है, हरा धनिया डाल लिया है और इसमें सूखे मसाले डाल लिए हैं। सूखे मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। हमने नमक, मिर्च, हल्दी सॉरी हल्दी नहीं डाला, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर ये सब डाला है।
तो बस अब इनको अपने हाथों से मैश कर लेंगे। हमने इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है, आप चाहो तो डाल सकते हो। उससे क्या होता है ना, टिक्की फटने का वो रहता है, फिर वो पूरे तेल में फट जाएगी, अच्छा नहीं रहता है। वैसे तो हम इसको बांधने के लिए ताकि टिक्की बंधे तो हम इसमें अरारोट डालेंगे। और अरारोट की जगह कुछ लोग ब्रेड क्रम्स डाल लेते हैं, कुछ लोग अपने हिसाब से कुछ भी डाल लेते हैं, लेकिन हम लोग अरारोट ही डालते हैं, हमें वो बेस्ट लगता है। और जो बाहर हलवाई और लोग बनाते हैं वो भी अरारोट डालते हैं। तो यहाँ पर हम इस टिक्की को अब जो मतलब टिक्की का हम ये पिट्ठी बना रहे हैं, इसको अच्छे से अपने हाथों से मम्मी मैश कर रही हैं और इसमें सभी चीज़ें अच्छे से मिला लेंगे पूरी टिक्की में, सॉरी पूरी पिट्ठी में। <laughs> तो इसको मिक्स करने के बाद हम इसको जो है छोड़ेंगे नहीं, तुरंत हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। क्योंकि इसमें नमक है तो नमक से क्या होगा कि नमक पानी सा कर देता है, टिक्की जो हम पिट्ठी बना रहे हैं वो पतली होने लगती है। तो जब आप बनाएं तभी आप पिट्ठी तैयार करें टिक्की के लिए, तुरंत के तुरंत बनाएं। तो अभी यहाँ पे हम थोड़े से आलू अलग निकाल कर रख रहे हैं क्योंकि हमें शाम को विपिन के लिए भी बनानी है गरम-गरम, तो इसीलिए। तो यहाँ पर अब, अब, अब हम इसमें डाल रहे हैं अरारोट। अरारोट आप अपने हिसाब से, जैसे देखो हमारी पिट्ठी आप देख रहे हैं ज़्यादा नहीं है, तो उस हिसाब से हमने यहाँ पे करीबन ले लिया होगा पाँच छः चम्मच के कर-, करीब अरारोट। और इसको अब हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इससे क्या होगा कि जो हमारी टिक्की होगी वो अच्छे से बंध जाएगी और टिक्कियाँ अच्छे से आराम से बन जाएंगी, बिना फटे बिना टूटे। तो बस इसको मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर रिफाइंड डाल दिया है कढ़ाई में और ये जो आप देख रहे हैं ये चिप्स तले गए थे सुबह में, तो ये उसी का ही है। और कढ़ाई को प्लीज़ आप लोग बस अनदेखा कर देना। मैं जल्दी ही अपने लिए नॉन स्टिक अच्छे वाली कढ़ाई लाने वाली हूँ। जब भी मार्केट जाती हूँ भूल जाती हूँ, फिर जब ये कढ़ाई आप लोगों के सामने लाती हूँ तो फिर मुझे याद आता है अरे यार कढ़ाई। और बस इसको आप अनदेखा ही करना, बस इसमें बनने वाली चीज़ को आप गौर फरमाना। नहीं मिली? हाँ, उससे अच्छा बन जाता बर्गर के लिए ना, वो ब्रेड क्रम्स करके। चलो ऐसी बना के दे देंगे। तो बस यहाँ पे तेल गरम होने देते हैं और यहाँ पे हमारी पिट्ठी रेडी हो चुकी है, तो हम बनाएंगे फटाफट से टिक्कियाँ।
तो पिट्ठी बनाते ही टिक्की बनाना हमने शुरू कर दिया है और उसके लिए मम्मी ने अपने हाथों में पहले तेल लगाया है। तेल लगाना ज़रूरी है क्योंकि उससे क्या होगा, शेप अच्छी आएगी टिक्की की, हाथ में आलू नहीं चिपकेगा, तो तेल लगाना ज़रूरी रहता है। तो मम्मी क्या कर रही हैं, तेल गैस पे चढ़ा हुआ है और यहाँ पे टिक्की बना के रख लेंगी छः सात या जितनी भी कढ़ाई में आती हैं आपकी उतनी बना के रख लीजिए और डाल दीजिए। और अच्छे से उनको जो है मीडियम आंच पे जब आप इसमें डालेंगे तब आंच जो है मीडियम कर देनी चाहिए। तो मीडियम फ्लेम पर उसको मम्मी अब जो है डाल रही हैं और ये अच्छे से धीरे धीरे सिकती रहेंगी। मीडियम मतलब बहुत कम आंच भी नहीं और बहुत तेज़ आंच भी नहीं, तो उस आंच पे ये पकेंगी। और जब तक इनको मम्मी नहीं पलटेंगी जब तक कि ये नीचे से लगेगा नहीं कि हो नहीं गई हैं। उससे क्या होगा ना, अगर आप फालतू का करछी इसमें चलाएंगे तो उसका फटने का ख़तरा रहता है, क्योंकि ये है तो सिर्फ आलू ही आलू ना, बेशक इसमें हमने अरारोट डाला है।
तो ये देखिए, ये धीरे धीरे इतनी सिक चुकी हैं। तो अच्छे से अभी हम इनको और सेकेंगे। आप चाहें तो होली पे बना रहे हैं इनको तो कच्चा उतार सकते हो और दोबारा से किसी के आने पर फ्राई कर सकते हो, या फिर आप इनको कच्चा तैयार कर कर फ्रिज में रख सकते हो और अगले दिन भी इनको दोबारा से फ्राई कर सकते हो।
क्या होता है? क्या? उम्ब्रेला ये मैगी ने ये मैगी ने जो अभी मैं इसके हाथ में था। ये हाँ ये अच्छा होता है।
वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं।
एक हज़ार का कर देगा ये।
तो हमें तो तुरंत खानी है, इसीलिए हम इनको तुरंत अच्छे से मम्मी इनको कर रही हैं।
पता नहीं तो पाँच कर सकता है ये।
और मम्मी को बड़ा शौक़ था एक टाइम पर इन सारी चीज़ों को बनाने का, वो हमें बहुत अच्छा अच्छा बना बना कर खिलाया करती थी।
पाँच हज़ार का सकता है ये। कर देगा।
तो यहाँ पे देखिए हमारी टिक्की एकदम बढ़िया परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है।
ये भी कर सकता होगा। ये उसके पास है।
अब इनको क्या कर रही है मम्मी की एक बार और इसमें डाल रही हैं, एक बार हाथ से दबाकर इसमें डाल रही हैं, क्योंकि बीच में कोई आ गया था तो इस वजह से मम्मी ने कहा ये ठंडी हो गई हैं तो मैं इनको एक बार और कर रही हूँ।
अल्कोहल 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 में क्या होता है ये?
बाकी अगर गरम गरम आपने अच्छे से सेक लिया तो दोबारा डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप इसको दोबारा फ्राई कर रहे हो तो हल्का सा अपने हाथ से दबाकर इसको तब फ्राई कीजिए। और यहाँ पर मैं जो है फिर अब बर्गर बनाने की तैयारी कर रही हूँ। टिक्की दूसरे गैस पे मम्मी कर ही नहीं है, तो मैं यहाँ पे बन को काट कर रख रही हूँ, जो कि मुझसे टेढ़ा कट गया और फिर मुझे लगा दूसरा बन लेना पड़ेगा। तो टिक्की भी हो चुकी है, तो इसको हम टिक्की की प्लेट लगा रहे हैं। तो यहाँ पे टिक्की में जो मसाले वगैरह हैं, दही वगैरह है, वो हम अब डालेंगे। मैं नहीं, ये सब चीज़ मम्मी कर रही है और उन्हीं की recipe मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो है ये दूसरा राउंड है टिक्की का। मैंने कहा एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। इसे डालने के बाद यहाँ पर मम्मी टिक्की की प्लेट लगा रही हैं। टिक्की हमने ले ली है, हाथ से थोड़ी दबा ली है और उसके बाद अब हम इसमें दही, सौंठ, हरी चटनी और जो भी इन ऊपर से आपने मसाले डालने हैं, जैसे कि जीरा पाउडर हो गया, हल्का सा नमक हो गया, हल्की सी लाल मिर्च हो गई, जो भी आपने ऊपर से इसमें डालना है, आप इसमें हरी मिर्च भी ऊपर से काट के डाल सकते हो, छोटे छोटे प्याज, मतलब बिल्कुल बारीक कटा प्याज भी ऊपर से काट के डाल सकते हो, और इसमें आप छोले भी डाल सकते हो या पापड़ी डाल सकते हो, अपने हिसाब से इसमें आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो ऐड। तो हम सिंपल टिक्की है तो हमने टिक्की को थोड़ा सा हाथ से फोड़ा, उसके बाद उसमें दही, उसके बाद इसमें सौंठ डाल दिया है और उसके बाद अब हम इसमें हरी चटनी है वो डाल देंगे।
वो कौन सी
हरी चटनी हमारी पहले ही बनी रखी हुई थी और बस ये सब करके हमारी टिक्की की प्लेट हो जाएगी तैयार।
मैं कौन सी खेलनी हूँ? आप मेरे को बता दे नंबर देख के।
हाँ, आपको जैसे मैंने बोला कि आप पापड़ी या छोले इसमें अपने तरीके से ऐड कर सकते हो, आलू भी डाल सकते हो उबले हुए काट कर।
वन ना ज़ीरो एट भाई बहुत सारे लेना आता तो
तो अभी हम इसमें जीरा पाउडर, नमक, हरा सॉरी नमक और लाल मिर्च डाल देंगे और हमारी टिक्की जो है बनकर हो गई तैयार।
लेकिन वो बहुत
आप लोग भी खा लीजिए।
वही तो ले रहा हूँ मैं।
तो टिक्की बन चुकी है और उस सबसे पहले भोग कान्हा जी का लगा और उसके बाद मैंने कहा चलो मैं जो है बर्गर बना लेती हूँ।
मेरे को तरबूज चाहिए। इसमें तरबूज नहीं होता। तरबूज नहीं होता भाई।
बर्गर इसलिए बन रहा है क्योंकि हमारी जो भूमि है, भूमि को टिक्की पसंद नहीं है और तो उसके को उसके लिए जो है मैंने कहा चलो बर्गर बनाते हैं, क्योंकि होता है ना जब बच इस तरह का टिक्की वगैरह बन रहा है, बच्चा ना खाए तो फिर ये रहता है अब इस बच्चे के लिए कुछ और करो।
वही तो तरबूज हाँ तुझे पता है तरबूज नहीं होता लेकिन ये लगता है। दूसरा क्या करता है?
तो फिर मैंने कहा चलो मम्मी मैं इसको बर्गर बनाकर खिलाती हूँ, क्योंकि टिक्की बन रही है तो बर्गर यूँ ही बन जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। सिर्फ मैंने बर्गर के बन मंगा लिए थे, तो बर्गर के बन जो थे उस पर मैंने सॉस लगाया है, मेयोनीज़ लगाया है और बस उसके बाद उस पर मैं जो है टिक्की रख दूँगी। ये टिक्की हमने थोड़ी बड़े साइज़ की बनाई है बर्गर के लिए। मैंने मम्मी को बोल दिया था क्योंकि पता चल चुका था स्टार्टिंग में कि भूमि टिक्की नहीं खाती है तो मैंने कहा, मम्मी, दो बना, आप बड़े साइज़ की टिक्की बना देना भूमि के बर्गर के लिए। तो यहाँ पर हमारे बन तैयार है मेयोनीज़ और सॉस लगकर तो हम उसको भी जो बड़े वाला तवा है नॉन स्टिक उस पर रख देंगे। टिक्की को मैंने पहले से ही पैन पे रख दिया था और जो उनका ऑयल हुआ था उसी से मैं हल्का हल्का बन को सेक लूँगी और बाकी की तैयारी तवे पे रख के ही मैं कर रही हूँ बर्गर के लिए। जैसे कि प्याज वगैरह है और बस प्याज रखने के बाद मैंने इसमें टिक्की रख दी है। आपको पता ही है बच्चे नहीं खाते हैं तो भूमि ने बोल दिया था, बुआ मेरी में ना टमाटर रखो, ना खीरा रखो, मुझे नहीं खाना है, मेरे लिए बस आप इस तरीके से बनाओ। तो उसने जिस तरीके से बोला मैं उसके लिए उसी तरीके से बना रही हूँ, क्योंकि जिसके लिए बना रहे हैं अगर उसके मन का बन जाए वो खुश होकर खा ले तो मेहनत सफल हो जाती है। तो यहाँ पर हमारा जो बर्गर है, हमने दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लिया है और अच्छे से बन चुका है। दूसरी टिक्की भी तवे पर है क्योंकि मुझे दूसरा बर्गर भी बनाना है अभी, क्योंकि बर्गर ही तन्मय खा रहा था, बर्गर ही भूमि खा रही थी। तो दोनों के लिए एक एक बर्गर बना और बाकी टिक्कियाँ भी मैंने तवे पर रख दी ताकि गरम गरम रहें और और भी ज़्यादा कुरकुरी हो जाएँ। तो यहाँ पे अब बर्गर भी हमारा तैयार है, प्लेट तैयार है, आप लोग भी खा लीजिए। आप इसमें भी अपने हिसाब से चीज़ों को बटा, बढ़ा या घटा सकते हो। हमने यहाँ पे चीज़ स्लाइस लिया था, एक चीज़ स्लाइस रखा है, आप दो रख सकते हो, एक नीचे की साइड एक ऊपर की साइड। तो अभी जो है काम ख़त्म नहीं हुआ है, अब हमारी प्लेट लगेगी मम्मी और मेरी, गुड्डू, भूमि, तन्मय और इन सब का हो चुका है, बस मैं और मम्मी रह गए हैं। तो यहाँ पर मम्मी प्लेट लगा रही है, मैंने कहा मम्मी यहाँ से मैं निकाल देती हूँ कढ़ाई में से और आप जो है टिक्की लगानी शुरू करो मेरी और अपने लिए। तो बस हम लोग भी खाएंगे अब। तो ऊपर कपड़े सुखाए हुए थे मम्मी ने, तो बस दोनों लड़कियों को ऊपर भेजा कि जाओ कपड़े लेकर आओ। और बहुत सारे कपड़े थे, तो कुछ कपड़े नीचे जा चुके हैं, कुछ कपड़े अभी भूमि उतार रही है और सारे शूज़ वगैरह भी धुले हैं, गंदे हो रखे थे। और मम्मी जब आती है, मम्मी को ये रहता है मैं ये भी कर दूँ, इसको काफ़ी दिनों तक ये काम नहीं करना पड़ेगा, ये काम भी कर दूँ। जो मतलब काम ऐसा होता है ना जो कुछ टाइम कुछ टाइम बाद वाला होता है, जिसको हमें पंद्रह बीस दिन या महीने भर या दो महीने बाद करना होता है, तो मम्मी को ये रहता है मैं कर जाऊँ, फिर इसको जो है दो चार महीने लगेंगे या दो एक महीना लगेगा इस काम को करने में, जब तक नंबर आएगा और जब तक इसको थोड़ा आराम मिल जाएगा। तो इसीलिए सारे शूज़ वगैरह सब धो दिए हैं, विंटर्स के जितने भी थे वो तो इतने गंदे भी नहीं थे, मम्मी ने उनको भी धो दिया है कि इनको रख देंगे अब उठाकर।
तो बहुत सारा काम मम्मी मेरा करवा कर चली जाती हैं। तो बस दोनों जो लड़कियाँ हैं हमारी कपड़े उतार रही हैं और उसके बाद ये नीचे आ जाएँगे और तन्मय जो है शूज़ ले जाने पे लगेगा, वो सारे शूज़ उठाकर नीचे लेके जा रहा है, वो शूज़ रख कर आएगा, ये दोनों कपड़े लेकर आएँगी।
जब से ये वीडियो स्टार्ट हुआ है मैं आप लोगों से सुबह से बात नहीं कर पाई हूँ क्योंकि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ में लगे पड़े हैं, कोई आया है। आज हमारे जो दोपहर का खाना में रहा वो यही था, टिक्की बर्गर, वड़ा पाव बनाना था, लेकिन आलू मैंने इतने कम बॉईल किए कि उसमें नहीं बचे आलू, बहुत ही थोड़े से आलू बचे हैं मेरे मुश्किल से तीन या चार टिक्की के लिए। अब विपिन को खिलाना भी ज़रूरी है। मैंने कहा मम्मी चलो मैं वड़ा पाव बना लेती हूँ, सबके साथ शेयर करूँगी। तो मम्मी कहने लगी ना विपिन ऐसे ही रह जाएँगे, विपिन के लिए टिक्की बनेगी शाम को, तो बस जरा से, से उनके लिए आलू उठा के रखे मम्मी। लेकिन उसमें ना हमने अरारोट नहीं मिलाया टिक्की वाले उसमें। हाँ तो अभी जो है थोड़ी सी क्लीनिंग कर लेते हैं किचन की, क्योंकि किचन जब आप कुछ ऐसा बनाते हैं ना बहुत बुरा चिकना हो जाता है, गैस चिकना हो जाता है, स्लैब चिकना हो जाता है। तो वहाँ पे ना मुझे किचन, गैस, स्लैब वगैरह साफ़ करना है, कुछ बर्तन कर दूँगी। और मैं देखती हूँ मुझे मार्केट भी जाना है थोड़ी बहुत देर में। ढाई बज चुका है, ढाई बज रहा है ना?
कहाँ गए लक्की भैया आए थे अभी?
हाँ ढाई बज रहा है, सवा दो बज रहे हैं इसमें तो। ये तो मैं होती हूँ तैयार, काम वाम करती हूँ थोड़ा सा पहले, नहीं तैयार नहीं होंगी, पहले काम निपटाऊंगी। और इधर ना कपड़ों की तय चल रही है, सारे के सारे तय कर रहे हैं। मम्मी को नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मम्मी ने गाउन पहना है। मम्मी गाउन नहीं पहनते ना आप? थोड़े उधर हो जाओ, थोड़े शीशे के साइड लग जाओ उधर को बच्चे को। ये देखो तय इन्हें सिखाई जा रही है लड़कियों को दोनों को, तय ऐसे करते हैं, ठीक से करो, ठीक से। ये दोनों लड़कियां ही कपड़े उतार के लाई हैं।
हाँ तन मैंने यहाँ पे केचप गिरा रखा है, कपड़े भंड गए।
बहुत बढ़िया।
फूफा जी की जीन्स ही भंडी है।
मैंने नहीं गिराया।
अब पापा डांटेंगे।
तो मैं आ गई हूँ किचन में। अभी किचन पूरा फैला हुआ है और जब भी हम इस तरीके का कुछ पकवान बनाते हैं, कुछ काम करते हैं तो अपने आप ही फैल जाता है। तो फिर अभी इस पूरे स्लैब को मुझे समेटना है, बर्तन हो गए हैं वो मुझे करने हैं क्योंकि बर्तन बहुत सारे हैं। तो मैंने कहा मैं इनको कर देती हूँ और फिर उसके बाद हमें और भी थोड़ी सी क्लीनिंग करनी है। तो पहले यहाँ से शुरुआत करेंगे जो बर्तन फैले हुए हैं और स्लैब फैला हुआ है। तो मैंने कहा चलो पहले मैं बर्तन कर लेती हूँ, उसके बाद ही मैं स्लैब वगैरह करूँगी। तो सारे बर्तन ना मैंने पानी से धो के रख लिए हैं और उसके बाद बस मैं इनको अब सीधा से मांजने लग जाऊंगी और मांज मांज के धो के टोकरे में सेट कर दूंगी। टोकरा मेरा थोड़ा छोटा है, मुझे बड़ा टोकरा लाना है क्योंकि अगर हम इस टोकरे में खाली कुकर और परा, परात या कढ़ाई रख दें तो भर जाता है। लेकिन अभी तक तो इसी में एडजस्ट हो रहा है, देखते हैं नया टोकरा लाएंगे। और अब मैं जो है ये गैस भी अपना साफ़ कर लूँगी क्योंकि बहुत बुरा चिकना हो जाता है जब कुछ टिक्की वगैरह बनता है तो। तो बस इसको भी मैं जो है अब अच्छे से गैस के पहले ये जो बर्तन होते हैं गैस के इनको साफ़ कर लूँगी। उसके बाद मैं जो है गैस भी अपना साफ़ कर लूँगी अच्छे से रगड़ रगड़ के, रगड़ रगड़ के बोले तो मतलब जो स्पंज होता है करने का उससे, क्योंकि लोहे के जूने से गैस को नहीं कर सकते हैं, फिर निशान हो जाएँगे, गंदा लगेगा बहुत ज़्यादा। और वैसे भी उस पर चिकनाहट ही है, अगर कुछ गैस पे जम भी जाता है तो उस पर आप पानी डाल दो, वो फूल जाता है और आराम से छूट जाता है। वैसे मेरी गैस पे कभी भी कुछ भी नहीं जमता है, मैं उसको हाथों हाथ साफ़ करती रहती हूँ। तो अभी जो है ज़्यादा गंदा था तो इस वजह से मैं साबुन से साफ़ कर रही हूँ। और उसके बाद जो मेरा स्लैब का कपड़ा है, गैस का कपड़ा है, उससे मैं गीले कपड़े से इसको चार से पाँच बार साफ़ कर लूँगी जब तक कि बिल्कुल अच्छे से ये क्लीन नहीं हो जाएगा। और जब भी मैं इस तरीके से क्लीन करती हूँ दिन में एक बार, तब मैं पूरे स्लैब पे सर्फ का जो साबुन का कपड़ा होता है वो जो मारती हूँ बर्तन मारने वाला, गैस पे, गैस का पाइप हुआ, सब कुछ अच्छे से सामने की टाइल्स हुई और वहाँ तक का जो स्लैब है जहाँ पे बर्तन रखे हैं, फ्रिज से स्टार्ट होके जहाँ तक बर्तन रखे सब क्लीन करती हूँ। तो यहाँ पे मेरी सारी स्लैब, गैस, बर्तन हो चुके हैं। मैंने सोचा मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। आप लोगों को बोले तो मतलब किसी का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि रश्मि अपना गैस स्टॉप दिखाइए, तो मैंने कहा उनको गैस स्टॉप दिखा देती हूँ अपना। ये मेरा सन ब्लेज का है और ये मैंने 2019 में लिया था, आप लोगों के सामने ही लिया है और बहुत अच्छा है, मतलब क्वालिटी वाइज वगैरह सब चीज़ों में देखें तो अच्छा है ये। तो अभी हम जो है लग गए हैं फ्रिज साफ़ करने के लिए और आज का पूरा दिन बिज़ी रहा, सुबह के नाश्ते से लेकर का, और कामों से लेकर, क्योंकि कपड़े भी धुले थे तो वो सारे काम तो थे ही और खाने पीने का काम भी आज थोड़ा सा एक्स्ट्रा था, क्योंकि जब हम कुछ पकवान टाइप इस तरह का बनाते हैं टिक्की वगैरह, तो उसमें भी टाइम लगता है। और फिर उसके बाद हम लग गए हैं फ्रिज की क्लीनिंग में। फ्रिज की क्लीनिंग इसलिए हो रही है क्योंकि रात ना जैसे मैंने गुड्डू को बोला सब्जी रख दो, तो सब्जी रखते हुए हल्की सी गिर गई। हालांकि उसी टाइम हमने उस मैट को साफ़ कर दिया था, लेकिन फिर मेरे को ये हो गया था कि अब मुझे इसको साफ़ करना है। साफ़ तो करना ही था क्योंकि इसके मैट थोड़े गंदे हो रहे हैं, तो मैंने कहा चलो अब इसको साफ़ करते हैं, डीप क्लीन करते हैं। तो सारा सामान इसका धुलेगा, इसीलिए अभी हम सारा सामान बाहर निकाल कर रख रहे हैं। और आज का पूरा दिन जो है मम्मी और मैं दोनों लगे ही रहे, कभी किसी काम में कभी किसी काम में। और मैं जो काम करने चलती हूँ ना, मम्मी मुझसे पहले आके करने लग जाती हैं, क्योंकि उनको रहता है कि मैं बैठूंगी नहीं, कोई काम कर रहा है। वो घर पे भी ऐसे ही करती हैं, उन्होंने अपनी बहुओं के साथ भी ऐसे ही किया है कि मतलब उनकी बहू काम कर रही है तो वो ऐसा नहीं होता था कि वो बैठी रहती हैं, वो भी साथ में लगती हैं। सेम ऐसे ही मेरे साथ होता है कि भाई तू कर रही है तो मैं क्यों बैठूँ, कि दो जने लगेंगे तो जल्दी हो जाएगा। तो पहले हम पूरा फ्रिज साफ़ कर लेंगे, उसके बाद क्लीनिंग शुरू होगी फ्रिज की। ये मैट वगैरह जो भी इसमें सामान है वो सब निकाल लेंगे। और आज का दिन बहुत बिजी दिन था। मेरी तो हालत थी ही थी, मम्मी की मुझसे ज़्यादा ख़राब थी, लेकिन मम्मी फिर भी नहीं बैठ रही थी। मतलब उनको ये था नहीं समेटूंगी, तेरे साथ करवाऊंगी काम, फिर बैठेंगे दोनों एक साथ। मम्मी को ये होता है जब दो जने हैं और एक बैठा है एक काम कर रहा है तो ऐसे सही नहीं रहता है, दोनों जने लगेंगे तो ठीक रहता है, काम भी जल्दी निपट जाता है।
तो बस आज बहुत काम हुआ, कुछ आप लोगों के साथ शेयर किया, कुछ आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया, क्योंकि अगर हम सब कुछ शेयर करने लगे ना तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, या तो फिर उसको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ता है, या फिर अगर एक ही वीडियो डाल रहे हो तो आप लोग बोर हो जाएँगे। तो हमने जो है कट तो नहीं किया है, इसी में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत एडजस्ट कर दिया है छोटे छोटे क्लिप्स बनाकर। तो यहाँ पर सामान हमारा किचन का करने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन फिर जो है किचन का भी हम लोग क्लीनिंग कर रहे हैं। तो नीचे वाला कैबिनेट हम कर रहे हैं सबसे पहले और ऊपर वाला हमें नहीं करना था, लेकिन वो ही रहा कि चलो अब जब कर रहे हैं तो फिर ऊपर वाला भी खोल लो, जबकि अभी ऊपर वाला मैंने किया था, ऊपर वाले डब्बे वगैरह तो करते ही रहते हैं, उसमें इतना कुछ नहीं है, नीचे वाले में थोड़े बड़े बड़े सामान हैं तो उसका रहता है, तो वो कभी मतलब महीने में एक बार होता है। डीप क्लीन नहीं मैं बोलूँगी, जो हल्का फुल्का वो। तो बस यहाँ पे फटाफट से आ, सामान देख रहे हैं कहाँ कैसे क्या रखना है, क्योंकि जब भी हम सेटिंग करते हैं ना तो सेटिंग्स चेंज होती हैं, कुछ सामान हमारा एक्स्ट्रा निकल जाता है, या तो वो किसी को हमारा देने का होता है या फिर वो होता है। और शोर आ रहा होगा लेकिन आप इग्नोर कीजिएगा क्योंकि इसकी एडिटिंग मैं अपने घर पे कर रही हूँ, तो इस वजह से थोड़ा बहुत शोर रहता ही है। वैसे सब लोग बहुत कंट्रोल करते हैं बोलने का, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो हो ही जाता है। तो बस हम फटाफट से जो है अपना किचन क्लीनिंग वगैरह भी निपटा देते हैं और हंसी मजाक भी साथ के साथ लगी पड़ी थी, खूब हंस रहे थे हम लोग सफाई करते वक्त, मम्मी मैं खूब हम मजाकें कर रहे थे, बच्चे भी यहीं थे किचन में, तो सब जने लगकर हंसी खुशी जो है काम हो रहा था। थकान का पता भी नहीं चला, थकान का पता चलता है रात को लेटते वक्त, जब हम बिस्तर पे लेटते हैं तब एहसास होता है कि पूरा दिन कितना काम किया। तो बस जी काम निपटाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे।
और ये हमारी गुड़िया, मेरी बेटी है भाई। तमू, क्या हुआ?
कुछ नहीं।
तो कुछ बोलोगी नहीं? कुछ बात नहीं करोगे?
मम्मी गेम खेल लूं।
हाँ तुम गेम खेलो, पता है ना मम्मी वीडियो बना रही है, है ना?
मम्मी मिल गई वो दूसरी वाली प्लेट। तो आराम से इजाज़त मिले।
मिल गई? हाँ तो वो उधर थी, वो मुझे भी मिल गई थी। हाँ भूमि, कुछ बात शात,
हम्म। क्या?
कुछ भी, कुछ भी कर ले, कुछ भी, कुछ तो कर ले, है सोनू सोनू टिक्की
कर ले। छोनी
तन्मय
अच्छी लगी।
मेरे को तो कढ़ी चावल पसंद है, एक तो मखनी दाल, एक तो एक तो क्या बोलता है बर्गर, बस।
अरे बर्गर कैसा लगा?
हमें इजाज़त, कल मिलेंगे हम आप सबसे बहुत ही अच्छे से बालों पे रंग करवाने वाले बालों को वीडियो के साथ।
होली आने वाली है ना।
तब तक के हाँ होली आ रही है ना, इसलिए हम बालों को रंगवाने जा रहे हैं, होली के रंगों में रंगवा के आएंगे। बाय बाय, बाय करो सब,
बाय बाय।
बाय कर भाई।
तन्मय।
बाय।